हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Yogesh. आज मैं आपको बताऊंगा best 5 smartphone under 15000। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों जितने भी फ़ोन मैं आज आपको बताने वाला हूँ वो ऐसे ही नहीं कि मैंने कहीं से भी उठा के ले आया। जिस भी ब्रांड का जो भी फ़ोन अभी टॉप में चल रहा है अंडर 15000, वही मैं आपके लिए लेके आया हूँ। और सभी ब्रांड के दोस्तों आपको फ़ोन देखने को मिल जाएंगे जो अभी टॉप में चल रहे हैं। और दोस्तों मेरा मोटिव यही है कि आपको कम से कम प्राइस में अच्छे से अच्छा फ़ोन मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है moto g51 5g। ये दोस्तों 5G phone है और इकलौता ऐसा मुझे लगता है 5G phone है जिसमें 12 बैंड का सपोर्ट है इस प्राइस रेंज में। क्योंकि दोस्तों जितने भी 15,000 के नीचे smartphone मिल रहे हैं अभी, उनमें 2 बैंड, 6 बैंड, 3 बैंड, इस तरीके से दोस्तों बैंडों का सपोर्ट मिल रहा है। मुझे नहीं लगता दोस्तों इस प्राइस रेंज में कोई 12 बैंड का सपोर्ट और भी दे रहा है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है motorola की तरफ से। इस फोन में आपको four G B RAM, sixty four G B ROM देखने को मिलती है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 480 प्लस का प्रोसेसर मिल जाता है। प्रोसेसर दोस्तों बहुत ही अच्छा है, इसमें आप gaming वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से कर सकते हो। बात करते हैं कैमरा की, तो आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। फ्रंट में आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, वो भी पंच होल के साथ। इसी के साथ आपको 6.8 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ। और इस फोन को पावर देने के लिए 5000 एम एच की बैटरी है और 20 वोट का फास्ट चार्जर है। और दोस्तों मुझे तो ये फोन बहुत ही अच्छा लगा, आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। चलिए चलते हैं दूसरे smartphone की तरफ। दूसरा फोन realme की तरफ से निकल के आया, realme Narzo 50। इस फोन की सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि अभी ये 13,000 रुपये के अंदर मिल रहा है और ऑफर वगैरह में आपको 12,000 रुपये के अंदर मिल सकता है, क्योंकि अभी मैंने देखा था फ्लिपकार्ट पे ये फोन 12,000 रुपये के अंदर दिखा रहा था ऑफर में। एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड और वगैरह और लगाते हो तो आपको ये 11,500 रुपये के अंदर भी मिल सकता है। तो गाइज यार इस प्राइस रेंज में ये फोन बहुत ही अच्छा है। तो चलिए देखते हैं हमको इस फोन के अंदर क्या क्या मिलता है। बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाएगा, 50 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। इसी के साथ फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का पंच होल सेल्फी कैमरा मिल जाता है, जिससे फोटो है वो बहुत ही अच्छी आती है। डिस्प्ले की अगर बात करें तो 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है। इसी के साथ आपको 120 हर्ट्ज की हाईली रिफ्रेश रेट मिलती है। और इस फोन में प्रोसेसर की बात करें तो आपको हीलियो जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर मिल जाता है, जो बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। gaming वगैरह आप दिल खोल के कर सकते हो। इस प्राइस रेंज में दोस्तों आपको four G B sixty four G B वाला वेरिएंट मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट लेते हो तो उसमें आपको फाइव जी बी वर्चुअल रैम मिलती है, जिसे आप 6 जी बी से बढ़ाकर इलेवन जी बी कर सकते हो। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। बात करते हैं बैटरी की, तो आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है। इसी के साथ आपको 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो फोन को बहुत ही जल्दी चार्ज करता है। अगला फोन निकल के आता है दोस्तों Xiaomi की तरफ से, redmi Note 11। इसकी प्राइस दोस्तों अभी 14,500 रुपये है। और इस फोन की यार अच्छी बात यह लगी, इसको आप four G B sixty four G B वाला वेरिएंट ले सकते हो, six G B sixty four G B वाला वेरिएंट भी ले सकते हो।
प्राइस में दोस्तों थोड़ा डिफरेंट है, अगर आप four G B sixty four G B वाला वेरिएंट लेते हो तो शायद साढ़े तेरह हज़ार रुपये के अंदर ये फ़ोन आपको मिल जाएगा। और ऑफर वगैरह में तो यार बहुत ही सस्ता मिलता है, फ्लिपकार्ट पे ऑफर चल रहा है। और दोस्तों मैंने तो अभी ऑफर देखा फ्लिपकार्ट पे, यार बहुत ही सस्ती प्राइस में ये फ़ोन मिल रहा है। और दोस्तों मैं आपको यार बात करना चाहता हूँ, अगर आप फ़ोन वगैरह ऑनलाइन लेते हो तो यार आपको ऑफर में ही लेना चाहिए ताकि आपको बहुत ही सस्ते दामों में अच्छा फ़ोन मिल सके। अगर आप 6GB ram के साथ सिक्सटी फोर जी बी या one twenty eight G B वाला वेरिएंट लेते हो तो इसमें आपको दो जी बी वर्चुअल रैम मिलती है, जिसको बढ़ाकर आप 8GB तक कर सकते हो। और अगर आप बहुत ज़्यादा मल्टीमीडिया देखते हो तो इसमें आपको 6.4 इंच की full H D plus AMOLED display मिलती है, जिससे आप अगर आप यूट्यूब वगैरह यार मूवीज़ वगैरह देखने के शौकीन हो तो यार आपके लिए बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है। अगर आप सोशल मीडिया ज़्यादा चलाते हो तो इसमें आपको बहुत ही अच्छी तरीके से मज़ा आएगा। और इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट मिल जाती है। बात करते हैं कैमरा की, तो आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। फ्रंट के अंदर आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। इस फोन के अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर मिल जाता है और साथ में आपको 5000 एम एच की बैटरी और इसी के साथ आपको 33 वोट का प्रो फास्ट चार्जर मिलता है, जो आपकी फ़ोन की बैटरी को बहुत ही जल्दी से चार्ज कर देता है। बेसिकली दोस्तों जो 33 वोट के चार्जर है यार बहुत ही फास्ट है, क्योंकि यार एक घंटे के अंदर अंदर ही फ़ोन को फुल चार्ज कर देते हैं, क्योंकि हमें पता ही नहीं लगता, हम चार्ज लगा के घर से बाहर जाके आते हैं इतने में फ़ोन फुल मिलता है, क्योंकि एक घंटे का इतना पता भी नहीं चलता है। पहले लगते थे 2 से 3 घंटे 4 घंटे, तो इसलिए 33 वोल्ट का चार्जर है वो फास्ट है यार, कहना पड़ेगा। और गाइस यार अगला फ़ोन निकल के आता है poco की तरफ से, poco M four Pro five G। यार poco भी कम नहीं है। इस फ़ोन की प्राइस दोस्तों यार पंद्रह हज़ार रुपये। इसके अंदर आपको four G B RAM, sixty four G B ROM देखने को मिलता है। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 प्रोसेसर मिल जाता है, जो बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। इस फोन के अंदर दोस्तों गजब की बात यह है कि अगर आप बैक में कैमरा देखोगे तो आपको लगेगा क्वाड कैमरा सेटअप है, लेकिन नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल दो ही कैमरे मिलते हैं बैक में। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, जिससे अच्छी खासी सेल्फी आ जाती है। और 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है और इसी के साथ आपको 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट मिल जाती है। और वही 5000 एम एच की बैटरी, 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर। लगभग इस प्राइस रेंज में यही 5000 एम एच की बैटरी और 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर सभी फ़ोन देने लग गए हैं। और दोस्तों अगला फ़ोन है वो यार बहुत ही कमाल का फ़ोन है। पर्सनली मैंने अपने हाथ में लेकर उसको यूज़ करके देखा है, बहुत ही अच्छा फ़ोन है यार। उसका कैमरा का तो यार कहना है क्या, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ वो फ़ोन कौन सा है। तो अगला फ़ोन आता है इन्फिनिक्स नोट 11s। इसकी प्राइस तेरह हज़ार रुपये है, लेकिन दोस्तों यार ऑफर वगैरह में क्या कहना है यार, बारह हज़ार के अंदर भी मिल जाता है। और सबसे बड़ी बात, इस प्राइस रेंज में आपको six G B RAM, sixty four G B ROM देखने को मिलती है। प्लस में आपको एक जी बी वर्चुअल रैम मिलती है, जिसको बढ़ाकर आप सेवन जी बी कर सकते हो।
और ये बेस वेरिएंट है six G B sixty four G B वाला। और इसी के साथ आपको मीडियाटेक का Helio G ninety six processor मिल जाता है, जो तो कमाल का है ही। और बात करते हैं कैमरा की, तो आपको 50 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है। और फ्रंट में आपको पंच होल में 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, जिससे सेल्फी यार बहुत ही कमाल की आती है। और इसके कैमरे से यार दोस्तों मैंने रात में भी नाइट मोड में भी फोटो खींच के देखी यार, बहुत ही कमाल की फोटो आती है। और साइज से यार मुझे कन्फर्म नहीं है, लेकिन लगता है इसमें सुपर नाइट मोड है। और इस फोन के अंदर आपको दोस्तों 6.9 इंच की यार बहुत बड़ी डिस्प्ले होती है, 6.9 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ। और इसी के साथ आपको 5000 एम एच की बैटरी, 33 वोट का फास्ट चार्जर। और दोस्तों ये भी फोन मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। आप कमेंट करके बताना इन पांचों फोनों में आपको कौन सा फोन अच्छा लगा और कौन सा आप लेने वाले हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। ऐसी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट जरूर कर लेना। धन्यवाद।